और लोगसबा चिनाफ के लिए तूफानी प्रचार में जुटे नेताओं की बयानबाजी से अब तूफान सा आ गया है मोधी और ममता के बीचल रही जुबानी जंग अब और बढ़ गई है जाएं एक तरफ मोधी ने पश्य मंगाल की सियम ममता बनर जी को ब्रेकर दीदी कहा तो वहीं दीदी ने मोधी को प्रधान मंत्री मानने से ही इंकार कर दिया है चकरवाद तूफान फोनी तो तबाही मचा कर चला गया लेकिन अपने पीछे देश में राजनीती को हवा दे गया प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी फोनी तूफान से हुए नुकसान का जाइजा लेने ओडिशा पहुँचे और किंद्र सरकार ने बंगाल में फोनी तूफान से हुए नुकसान के लिए एक रिव्यू बैठक का प्रस्ताव रख दिया लेकिन राजी की ममता बैनर्जी सरकार ने इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया मोदी इस बात पर तिल मिला उठे और पश्चिम मंगाल के तामलुक से चकरवाद फोनी के बहाने ममता बैनर्जी पर करारा हमला बोल दिया और ममता बैनर्जी को ब्रेकर दीदी कह डाला पश्चिम मंगाल में एक स्पीड ब्रेकर है स्पीड ब्रेकर इस स्पीड ब्रेकर को यहां के लोग दीदी के नाम से जानते हैं यह दीदी आपके विकास की स्पीड ब्रेकर है साथ्यों दीदी को गरीबों की चिंता नहीं है यहीं से मोधी और ममता की बीच छठे चरण से पहले बयानों के चौके छक्के लगने लगे और दोनों की बीच सुपर टक्कर होने लगी ममता सरकार की दबंगई खुलकर स्तामने आ गई और उन्होंने मोधी को प्रधानमंत्री मानने से इनकार कर दिया ममता और मोदी में जुबानी जंग यही नहीं रुकी मोदी ने जार ग्राम में रैली के दौरान जैश्री राम के नारे लगवाए और वहीं से ममता पर हमला करते हुए कहा था कि पश्चिम बंगाल में हलात ऐसे हैं कि कोई जैश्री राम बोले तो उसे जेल में डाल दिया जाता है आपने तो इनी वाम पंतियों के विरुद लड़ाई लड़ी थी मा, माटी और मानूस ने आपको शक्ती दी थी फिर आप जैश्री राम को कहने वालों को जेल क्यों बेजने लगी हो मैं आज दीदी को साप साप कहना चाहता हूँ बगवान राम हमारी रगों में है लेकिन ममता भी कहां चुप रहने वाली थी पीएम मोधी पर पलटवार करते हुए ममता ने सवाल उठा दिये कि वो जैश्री राम का जाब करने में वेस्थ है लेकिन राम मंदिर अभी तक क्यों नहीं बनवाया दरसल पश्चिम बंगाल के चंदरकोंड में ममता बेनरजी का काफिला गुजरने के दौरान बीजेपी कारे करता जैश्री राम के नारे लगाने लगे जिस पर वो भड़क गई ममता ने काफिला रुकवाया और कार से उतराई और नारे बाजी कर रह लोगों पर बरस पड़ी इस वज़े से बंगाल की लड़ाई और तीक ही हो गई लोग सभा की ये चुनावी जंग अब जुबानी जंग में तबदील हो गई है लेकिन ये बाद भी कहना गलत नहीं होगा कि मोधी को फिर से प्रधार मंत्री बनानी की राह में ममता सबसे बड़ा रोडा साबित हो रही है